जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पर। दोस्तों, बहुत सारे बच्चों के जैसे ssc gd के आंसर किया है, बहुत सारे बच्चों के डाउट शुरू हो गए कि सर physical की तैयारी कितने नंबर वालों को करनी चाहिए, ठीक है, किन किन को physical की तैयारी करनी चाहिए, हमारे इतने नंबर आ रहा है, कोई बच्चा कमेंट कर रहा है सर मेरे 45 आ रहे हैं, कोई बोल रहा है मैं एससी कैटेगरी से हूँ मेरे 40 आ रहा है, कोई बोल रहा है 50 आ रहा है, कोई बोल रहा है 60 आ रहा है, किसी के 70 भी आ रहे हैं, किसी के 80 भी आ रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर किसको physical की तैयारी करनी चाहिए या हमें physical की तैयारी करनी चाहिए या नहीं। बहुत सारे बच्चे कॉल भी कर रहे हैं, मैसेज भी कर रहे हैं। तो देखिए लाडलो, एक चीज तो मैं बताऊं कि सबसे पहले जो आपके पास में जो नंबर है हमारे अकेडमी का हेल्पलाइन 9588810608, ये उन बच्चों के लिए है जो अकेडमी आना चाहते हैं या अकेडमी से संबंधित कोई जानकारी लेना चाहते हैं। आप सभी को पता है अकेडमी में physical बेस शुरू हो गए हैं ssc gd के, उनके लिए। अब आप इस नंबर पे कॉल करते हो और पूछते हो कि सर मेरे इतने नंबर है, मुझे को physical की तैयारी करनी चाहिए कि नहीं, तो उनको इस बारे में कोई नॉलेज नहीं है, क्योंकि वो उनका काम सिर्फ कॉलिंग अटेंड करना है, आपको अकेडमी के बारे में जानकारी देना है, बस इतना ही। उनको ssc gd का कोई पता नहीं है क्योंकि उनका काम नहीं है। तो जितने भी बच्चे मेरे से पूछ रहे हैं, मैं आपको वीडियो के माध्यम से भी आंसर दे रहा हूं कि किसको physical की तैयारी करनी चाहिए और किसको नहीं। लाडो ध्यान रखिए, इस बार 1/4 की माइनस मार्किंग होने के कारण बहुत ही कम नंबर बने बच्चों के, ठीक है। पिछली बार के बजाय इस बार बहुत सारे बच्चे बिल्कुल डल हो गए हैं, उनके नंबर बहुत रेयर आ रहे हैं। इसीलिए जितने भी बच्चे जिनके नंबर कम आ रहे हैं, मैं आपको एक चीज बताऊं कि पहली बात हो कि अभी नॉर्मलाइजेशन में आपको काफी ज्यादा फायदा होने वाला है, ठीक है। दूसरी बात एक चीज और बताऊं, किसको तैयारी करनी है उस बात पे भी आएंगे। दूसरी बात कि सिर्फ आपको ही 1/4 की माइनस मार्किंग का नुकसान नहीं हुआ है, सभी बच्चों को हुआ है। इसकी वजह से मेरिट भी काफी लो रहेगी, इसमें कोई शक नहीं है। पिछली बार की बजाय इस बार मेरिट भी नीचे रहने वाली है, क्योंकि 1/4 की माइनस मार्किंग बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन अटेंड करने से दूर कर दिया और दिमाग पे भी एक प्रेशर डाल, ठीक है। तो अब किसको करनी चाहिए, तो मैं आपको अगर राज्यों के नाम लूं तो एक छोटी सी मैं अगर लिस्ट बनाऊं हल्की सी कि Rajsthan, यूपी, हरियाणा यानी एचआर, पंजाब, दिल्ली, इसके अलावा एमपी और चंडीगढ़ मान लीजिए, दिल्ली हो गया, महाराष्ट्र, उत्तराखंड ले लीजिए, यूके यानी उत्तराखंड, यूपी हो गया है, उत्तराखंड आ गया। ये जो 9 राज्य, 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9, इसके अलावा अगर आप और कोई राज्य इसमें अगर जोड़ना चाहते हो तो।
ये जो नौ राज्य है इनसे, हाँ हिमाचल प्रदेश आप इसमें जोड़ सकते हो, एचपी हिमाचल प्रदेश आप इसमें जोड़ सकते हो। जो ये राज्य हैं तो इनमें मैं बता दूं कि जिन बच्चों के अभी पेपर में 50 प्लस नंबर है जनरल कैटेगरी से, तो उनको physical की तैयारी 100% करनी चाहिए। अगर वही बच्चा 45 के आसपास है और ओबीसी, एससी, एसटी से बिलोंग करता है तो उसको 100% physical की तैयारी करनी चाहिए। क्योंकि आप पिछले नंबर मत देखिए कि पिछली बार तो सर आप इतना कम नंबर बता रहे हैं, तो पिछली बार तो मेरिट बहुत ऊपर गई। अब जिन बच्चों के मैंने बताया कि 50 से अगर जिसके ऊपर है उसको physical की तैयारी करनी चाहिए, अगर वो जनरल कैटेगरी से क्यों करनी चाहिए, देखो मैं क्लियर करता हूँ। अभी 50 नंबर है मान लीजिए बहुत सारे बच्चों के, तो कई बच्चे ऐसे होंगे जिनके 20 नंबर प्लस हो जाएंगे, कईयों के 15 नंबर भी नॉर्मलाइजेशन में प्लस होंगे। आपने एसएससी सीजीएल का देखा होगा, उसमें 30-30 नंबर भी प्लस हुए हैं नॉर्मलाइजेशन में, तो बेशक आपके भी प्लस होंगे। तो 50 वाला कहाँ चला गया बेटा, अगर 20 प्लस हो गया या 15 प्लस हो गया तो पैंसठ सत्तर के आसपास चला गया। तो सीधी सी बात है, पिछली बार भी Rajsthan की फाइनल मेरिट जैसे बयासी रही थी और physical के लिए बुलाया था बेहतर पे, तो 10 से 12 नंबर वैसे ही डाउन होती है, तो physical के लिए आपको बुलाएंगे बुलाएंगे, इसमें कोई शक नहीं। तो इस नंबर, अब इसके अलावा जो राज्य है बाकी, जैसे उड़ीसा हो गया, छत्तीसगढ़, झारखंड, मेघालय, मणिपुर, पश्चिम बंगाल, या जितने भी आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, ये जो राज्य है यहाँ की मेरिट लो रहती है, निम्न रहती है। यहाँ इस राज्य में एक बिहार और जोड़ लेना बेटा, बिहार राज्य और इसी लिस्ट में जोड़ लेना, ठीक है। 10 हो गए, अब बस के कितने बचे, 18। तो जहां पर मेरिट थोड़ी सी सामान्य रहती है, यानी कम रहती है, उनमें मैं आपको बता दूं कि जिन बच्चों के जनरल कैटेगरी से 45 से ज्यादा नंबर है उनको बिल्कुल तैयारी करनी चाहिए, और जिनके 40 के आसपास अगर वो ओबीसी एससी एसटी में है तो उनको physical की 100% तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि इस बार पेपर का लेवल हार्ड नहीं था, लेकिन 1/4 की माइनस मार्किंग ने बहुत सारे बच्चों की धज्जियां उड़ा दी है, ठीक है। पेपर का लेवल सेम था, पेपर मैंने देखे हैं, पेपर का कोई बहुत बड़ा लेवल नहीं था, इसीलिए मैं आपको बोलता हूं जो मैंने नंबर बताए इन नंबरों के आसपास वालों को आपको physical की तैयारी करनी चाहिए। अब आप कॉल घुमा घुमा के Helpine Number पे ये ना पूछे कि सर किस पे करनी चाहिए, ये मैंने क्लियर कर दिया है, ठीक है। अब जो तैयारी करना चाहता है उस नंबर पे कॉल करके अकेडमी भी आ सकता है, घर से भी कर सकता है। जय हिंद, जय भारत लाडलो।